दोस्तों, आप लोगों ने वीडियो में देखा होगा कि पाकिस्तान के पूर्व खिलाड़ी Kamran Akmal और Rashid Latif कितने गुस्से में दिखाई दे रहे हैं। जैसा कि मैं आप लोगों को इससे पहले वाली वीडियो में बताया था कि कल न्यूजीलैंड और पाकिस्तान के बीच खेले गए तीसरे टी ट्वेंटी मैच में न्यूजीलैंड की टीम ने पाकिस्तान की टीम को सात विकेट से हरा दिया था। उसी हार के बाद इन पाकिस्तान के पूर्व खिलाड़ियों का कहना है कि जिस तरीके से हमारी टीम ने हमें जलील किया है, ये बिल्कुल बर्दाश्त के काबिल नहीं है, क्योंकि न्यूजीलैंड की टीम डी ग्रेड की टीम आई हुई है और डी ग्रेड की टीम वाले ने हमारे मेन टीम को जिस तरीके से हराया है, उन्हें चुल्लू भर पानी में डूब मरना चाहिए। दोस्तों, यदि देखा जाए तो पाकिस्तान के लिए बिल्कुल बहुत ही शर्म की बात है, क्योंकि पाकिस्तान अपने स्टार खिलाड़ियों से सजी हुई टीम है और वहीं पर यदि न्यूजीलैंड के खिलाड़ियों की बात किया जाए तो न्यूजीलैंड के जितने भी मेन खिलाड़ी हैं सब आईपीएल खेल रहे हैं। उसके अलावा कुछ खिलाड़ी थे जिन्हें सेलेक्ट किया गया था, उन्होंने भी अपना हाथ खड़ा कर लिया था और पाकिस्तान में टी ट्वेंटी का सीरीज खेलने से मना कर दिया था। जिसके बाद न्यूजीलैंड का क्रिकेट बोर्ड ने अपनी डी ग्रेड की टीम भेजी थी। तब पाकिस्तानियों का कहना था कि हमें इस टीम से टी ट्वेंटी सीरीज़ खेलने से अच्छा है कि हम जिम्बाब्वे या फिर युगांडा से खेल लें, क्योंकि जिम्बाब्वे और युगांडा की टीमें इस न्यूजीलैंड की टीम से कई गुना बेहतर हैं। वहीं पर कुछ लोगों ने यह भी बोला था कि यदि न्यूजीलैंड की टीम डी ग्रेड की आई है तो हमें भी अपने युवा खिलाड़ियों को मौका देना चाहिए, ना कि इन बुड्ढों को। लेकिन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने न्यूजीलैंड के उस युवा खिलाड़ियों के सामने अपने मेन टीम को उतारा। फिर भी न्यूजीलैंड के युवा खिलाड़ियों ने पाकिस्तान के बुजुर्गों को बिल्कुल रेल कर रख दिया। तो अब उन लोगों को भी पता चल गया है जो लोग बोल रहे थे कि हमें युगांडा और जिम्बाब्वे से सीरीज रख लेनी चाहिए न्यूजीलैंड के बजाय। अब उनकी अकल ठिकाने आ गई है और उन्होंने मान लिया है कि हमारे टीम में कोई भी काबिल खिलाड़ी नहीं है, ये किसी भी टीम से हार सकते हैं। दोस्तों, मैं साफ तौर से बता दूं तो पाकिस्तान के लोगों को बात करने में तो पैसा खर्च होता नहीं है, तो कुछ भी छोड़ा करते हैं, लेकिन उनकी हकीकत क्या है, उनके खिलाड़ी किस तरीके से, उनके बारे में कभी एनालिसिस नहीं करते। जब उनकी टीम छोटी टीमों के खिलाफ जीतती जाती है तो उन्हें लगता है कि हमारी टीम बहुत परफेक्ट टीम है। जब उनकी टीम बड़े टीमों के सामने आती है तब उनका हकीकत पता चलता है कि वो कितने पानी में है। जैसा कि आप लोगों ने एशिया कप में देखा होगा कि पाकिस्तानी टीम का कैसा प्रदर्शन रहा था, उसके बाद आप लोगों ने वर्ल्ड कप में भी देखा था कि पाकिस्तान के खिलाड़ियों ने किस तरीके का परफॉर्मेंस किया था। उसके बाद जब पाकिस्तान की टीम ऑस्ट्रेलिया गई टेस्ट सीरीज खेलने के लिए तो वहाँ भी बहुत बुरी तरीके से जलील होकर आई। उसके बाद फिर जब न्यूजीलैंड गई पाँच मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज़ खेलने के लिए तो वहाँ पर भी बहुत बुरी तरीके से जलील हुई थी, क्योंकि कोई भी पाकिस्तानी खिलाड़ी न्यूजीलैंड में भी परफॉर्मेंस करने में नाकाम रहा था। यदि पाकिस्तान टीम के स्ट्रेंथ की बात किया जाए तो इनकी स्ट्रेंथ यही है कि ये छोटे टीमों को पाकर जीत लेते हैं और बड़ा स्कोर कर लेते हैं, तो इन्हें लगता है कि हम बहुत ही अच्छे खिलाड़ी हैं।
और हमारा क्रिकेट बहुत ही सुरक्षित है और हमारे क्रिकेटर बहुत अच्छे खेलते हैं। जैसा कि आप लोगों ने बाबर आज़म को ही देखा होगा, इससे पहले जब उसने शतक लगाया था तो वो भी नेपाल के ख़िलाफ़ लगाया था, ना कि किसी बड़ी टीम के खिलाफ। पाकिस्तानियों का यह मानना होता कि बाबर आज़म हमारा मेन खिलाड़ी है और बाबर आज़म जैसा बैट्समैन पाकिस्तान में नहीं है। लेकिन यदि बाबर आज़म के स्टेटिक्स उठाकर देखा जाए तो उसने सिर्फ छोटी टीमों के सामने ही परफॉर्मेंस किया है, क्योंकि मैंने देखा है कि ज़्यादातर रन उसके जिम्बाब्वे, श्रीलंका, नेपाल, बांग्लादेश जैसे टीमों के सामने ही आए हैं। मेन टीमों के सामने जब वो खेलता है तो उसकी बल्लेबाजी की लाइन लेंथ ही बिगड़ जाती है। उसके समझ में भी नहीं आता कि किस तरीके से बल्लेबाजी किया जाए। जब उसे अच्छे गेंदबाज मिलते हैं तो वो भी चारों खाने चित हो जाता है। लेकिन न्यूजीलैंड के युवा खिलाड़ियों ने कल जिस तरीके से नसीम शाह और शाहीन शाह अफरीदी की धुनाई की है, इससे अब उनकी भी हकीकत पता चल गई, क्योंकि उन्हें नंबर वन बॉलर बोला जाता है पाकिस्तान का, और पाकिस्तानी तो इन बॉलरों को दुनिया का नंबर वन बॉलर बोलते हैं। लेकिन जिस तरीके से कल चैपमैन ने इन गेंदबाजों को दौड़ा दौड़ा कर पीटा है, उसके बाद अब ये भूल जाएंगे कि कौन नंबर वन है। दोस्तों, आप लोगों का इन पाकिस्तान के नंबर वन बॉलरों के बारे में क्या राय है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। और हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।